नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको भी लखनऊ सुपर जायंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच खेला गया ipl 2024 का पंद्रहवां और सबसे रोमांचक मुकाबला पसंद आया हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो का लाइक टारगेट जो है 50 लाइक रखा गया है, तो दोस्तों दिल से टारगेट को निभाते हुए एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों ipl 2024 के 15वें और रोमांचक मुकाबले में एक बार फिर से लखनऊ सुपर जायंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम एक दूसरे के खिलाफ मैदान पर उतरती है। वहीं दोस्तों इस मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला करता है। वहीं दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स पहले बल्लेबाजी करने को कहा जाता है। वहीं दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स इस मैच में ताबड़तोड़ शुरुआत दिलाने के लिए लखनऊ के दो दिग्गज खिलाड़ी क्विंटन डिकॉक और केएल राहुल पारी की शुरुआत करने के लिए मैदान पर उतरती है। वहीं पर दोस्तों दोनों ही बल्लेबाज जो है लखनऊ सुपर जायंट्स को ताबड़तोड़ अंदाज में शुरुआत दिलाते हुए दिखाई देते हैं और दोनों ही बल्लेबाज शुरुआत से ही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाजों पर पूरी तरह से दबाव बनाकर रखते हैं और रनों पे बरसात करते हुए दिखाई देते हैं। वहीं पर दोस्तों क्विंटन डिकॉक जो है एक छोर से ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ केएल राहुल सूझबूझ से क्विंटन डिकॉक का साथ निभाते हुए दिखाई देते हैं। देखते ही देखते दोनों ही बल्लेबाजों के बीच 33 गेंदों में तिरपन रनों की शानदार पार्टनरशिप बन जाता है। जी हाँ दोस्तों, lsg के बल्लेबाज जो है आरसीबी के गेंदबाजों का पर पूरी तरह से हावी हो गए थे, लेकिन दोस्तों तभी पावर प्ले के आखिरी ओवर लेकर आए ग्लेन मैक्सवेल केएल राहुल को मयंक डागर के हाथों कैच आउट करवा देते हैं और दोस्तों इस तरह से तिरपन रनों के स्कोर पर लखनऊ सुपर जायंट्स को केएल राहुल के रूप में एक पहला झटका लगता हुआ दिखाई देता है। जी हाँ दोस्तों, केएल राहुल इस पारी में 14 बॉल खेलते हुए 20 रन बना पाते हैं। उसके बाद दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाजों से लखनऊ सुपर जायंट्स के बल्लेबाज पूरी तरह से हावी होते हुए दिखाई देते हैं और दोस्तों रन गति को बिल्कुल ही रोक देते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस जिस तरह से पहले रन निकल रहे थे उस तरह से अब रन नहीं निकलते हैं और बेंगलोर के सभी गेंदबाज पूरी तरह से हावी होते हुए दिखाई देते हैं और रन गति को बिल्कुल ही रोक देते हैं। वहीं पर दोस्तों मैदान पर क्विंटन डिकॉक का साथ निभाने के लिए अब देवदत्त पडिक्कल आते हैं, लेकिन दोस्तों वह भी 11 रन बनाकर 11 गेंदों में 6 रन बनाकर आउट हो जाते हैं। इस तरह से दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स को 78 रन के स्कोर पर दूसरा झटका लगता हुआ दिखाई देता है, लेकिन दोस्तों एक छोर से क्विंटन डिकॉक जो है lsg के पूरी तरह से मैच में बनाए रखता है और अपने बल्ले से विकेट गिरने नहीं देता है और रन गति को भी आगे बढ़ाते हुए दिखाई देते हैं। उसके बाद दोस्तों मैदान पर क्विंटन डिकॉक का साथ निभाने के लिए मार्कस स्टोइनिस आते हैं और एक बार फिर से दोनों ही बल्लेबाज पूरी तरह से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाज पर ताबड़तोड़ अंदाज में रन बनाना शुरू कर देते हैं। और दोस्तों जो दबाव रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाज ने बनाया था उस दबाव को दोनों ही बल्लेबाज जो है तीसरे विकेट के लिए काफ़ी हद तक ख़त्म कर देते हैं। और दोस्तों दोनों ही बल्लेबाजों के बीच जो है छप्पन रनों की शानदार पार्टनरशिप भी देखने को मिल जाता है। इस बीच दोस्तों क्विंटन डिकॉक अपना अर्धशतक भी पूरा कर लेते हैं और एक बार फिर से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाज पूरी तरह से दबाव में दिखाई देते हैं। तभी दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की ओर से लेकर आए चौदहवें ओवर की गेंदबाजी में मैक्सवेल ने मार्कस स्टोइनिस को मयंक डागर के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। इस तरह से दोस्तों एक सौ उनतीस रन के स्कोर पर लखनऊ सुपर जायंट्स के तीन विकेट गिर जाता है और एक बार फिर से दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाज लखनऊ सुपर जायंट्स के बल्लेबाजों पर पूरी तरह से हावी होते हुए दिखाई देते हैं और दोस्तों फिर से एक बार रन गति को बिल्कुल ही रोक देते हैं। और तभी दोस्तों मैदान पर लखनऊ सुपर जायंट्स के रन गति को बढ़ाने के लिए निकोलस पूरन आते हैं, लेकिन फिर दोस्तों 143 रन के स्कोर पर ही लखनऊ सुपर जायंट्स को चौथा झटका लगता हुआ दिखाई देता है। जी हाँ दोस्तों, शानदार अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे क्विंटन डिकॉक भी इक्यासी रन बनाकर आउट हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, रीस टॉपली को क्विंटन डिकॉक अपना विकेट दे बैठते हैं। उसके बाद दोस्तों निकोलस पूरन ने एक ही ओवर में तीन छक्के लगाकर सारे दबाव को ख़त्म करते हुए दिखाई देते हैं। जी हाँ दोस्तों, रीस टॉपली के एक ही ओवर में निकोलस पूरन ने तीन छक्के लगाकर लखनऊ सुपर जायंट्स के रनों को पूरी तरह से आगे बढ़ाते हुए दिखाई देते हैं और LSG पर बन रहे रनों के दबाव को पूरी तरह से हटा देते हैं। और दोस्तों बल्लेबाजी करने आए आयुष बदोनी जो है जीरो रन पर आउट हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों निकोलस पूरन का साथ निभाने के लिए कुणाल पांड्या आते हैं और वह दोस्तों नॉन स्ट्राइक पर खड़े ही रह जाते हैं। इस तरह से दोस्तों LSG ने पूरे 20 ओवर खेलते हुए पाँच विकेट खोकर एक सौ इक्यासी रन बना देते हैं और दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को एक सौ बिरासी रनों का लक्ष्य दे देते हैं। पहाड़ जैसे लक्ष्य का पीछा करने के लिए आरसीबी की ओर से विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस मैदान पर आते हैं और आते ही मन दोनों ही बल्लेबाज जो है तेज गति से रन बनाना शुरू कर देते हैं। दोनों ही बल्लेबाजों ने मिलकर आरसीबी को चार ओवर में दस रन के एवरेज से रन बनाते हुए चालीस रन के पार पहुंचा देते हैं। वहीं पर दोस्तों इस पहाड़ जैसे दिख रहे लक्ष्य को दोनों ही बल्लेबाज जो है धीरे धीरे कम करते जा रहे थे और शुरुआत से ही दोनों ही बल्लेबाज घातक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं। दोनों ही बल्लेबाजों के बल्ले से खतरनाक छक्के चौके दिखाई दे रहे थे। पूरी तरह से LSG के गेंदबाज पर दबाव बनाकर रखते हैं, लेकिन तभी दोस्तों LSG की ओर से पांचवीं ओवर लेकर आए सिद्धार्थ ने खतरनाक दिख रहे विराट कोहली को अपना शिकार बना लेते हैं और 40 रन के स्कोर पर ही आरसीबी को पहला झटका लगता हुआ दिखाई देता है। वहीं पर दोस्तों गेंदबाजी कर रहे सिद्धार्थ इसी ओवर की चौथी गेंद पर डुप्लेसिस को भी चलता कर देते हैं और दोस्तों इस प्रकार से एक ही ओवर में दो दोनों ही ओपनर के आउट होने के बाद जो है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर पूरी तरह से इस मैच में पिछड़ जाते हैं। लगातार दो गेंदों में दो विकेट के बाद सिद्धार्थ मल्होत्रा जो है इस मैच में LSG को पूरी तरह से आगे कर देते तो वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को बैकफुट पर धकेल कर रखते हैं। और दोस्तों अब दोनों ही ओपनर के आउट होने के बाद रजत पाटीदार और मैक्सवेल मैदान पर आते हैं। दोस्तों रजत पाटीदार और मैक्सवेल दोनों ही खतरनाक अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं, लेकिन दोस्तों आरसीबी टीम अब बुरी तरह से फंस चुकी थी, वो बल्ले कोई भी बल्लेबाज के बल्ले से रन नहीं निकल रहे थे। वहीं दोस्तों आरसीबी की टीम अब इस मैच में पूरी तरह से मुसीबत में उलझे हुए थे। तभी दोस्तों मैक्सवेल भी जीरो रन के स्कोर पर आउट हो जाते हैं और अब दोस्तों मैदान पर रजत पाटीदार का साथ निभाने के लिए कैमरॉन ग्रीन आते हैं। यहाँ पर दोस्तों रजत पाटीदार के बल्ले से थोड़ा बहुत रन निकलता है, लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ बल्लेबाजी बिल्कुल खामोश रहती है। वहीं दोस्तों LSG की ओर से जो अच्छी गेंदबाजी दिखाई देती है दोस्तों बेंगलोर की टीम पूरी तरह से बैकफुट पर चली जाती है। उसके बाद दोस्तों अंठावन रन की स्कोर पर ही कैमरॉन ग्रीन भी आउट हो जाते हैं। कैमरॉन ग्रीन के आउट होने के बाद अब मैदान पर रजत पाटीदार बल्लेबाजी करने के लिए उतरते हैं और वह केवल ग्यारह रन बनाकर आउट हो जाते हैं। एक और तो एक तरफ से रजत पाटीदार डट कर खड़े रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ से बेंगलोर के लगातार विकेट गिरते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, बेंगलोर के बल्लेबाज जो है पूरी तरह से फ्लॉप साबित हो रहे थे। वहीं अच्छी गेंदबाजी कर रहे लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम इस मैच में भी पूरी तरह से अपने हाथ को पकड़ में ले लेते हैं। वहीं दोस्तों और देखते ही देखते रजत पाटीदार भी आउट हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, रजत पाटीदार जो है कुछ समय के लिए रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन दोस्तों वह भी आउट होकर पवेलियन की राह को नाप लेते हैं। और अब दोस्तों आरसीबी टीम को अंतिम उन्नीस गेंदों में जो है छियालीस रनों की दरकार रहती है। यहाँ से दोस्तों बल्लेबाजी करने आए माहीपाल लोमरोर और दिनेश कार्तिक को पारी संभालते हुए देखे जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, माहीपाल लोमरोर जो है ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं और केवल ग्यारह गेंदों में ही दो सौ नब्बे की स्ट्राइक रेट से तैंतीस रन बना डालते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ दोस्तों दिनेश कार्तिक कुछ खास कमाल नहीं कर पाते हैं और आते ही मन चार गेंदों में जीरो रन बनाकर वो भी पवेलियन की रास्ता को नाप देते हैं। जी हाँ दोस्तों, माहीपाल लोमरोर के बाद ग्यारह गेंदों में ही दो सौ नब्बे के स्ट्राइक रेट से खेलते हुए बत्तीस रन बना डालते हैं। और दोस्तों आरसीबी की टीम अब यहाँ से थोड़ा बहुत जो आस जगी थी उसको लेकर आगे बढ़ते हैं, लेकिन जैसे ही आरसीबी टीम के बल्लेबाज थोड़ा बहुत रन बनाना शुरू कर देते हैं, उसी तरह दोस्तों जो है LSG के गेंदबाज पूरी तरह से हावी होते हुए दिखाई दे देते हैं। जी हाँ दोस्तों, LSG के गेंदबाज जो है अनुज रावत को भी माहीपाल माहीपाल लोमरोर को भी आउट कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, माहीपाल लोमरोर के आउट होने के बाद अब जो है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर बिल्कुल ही इस मैच को हार चुके थे। जी हाँ दोस्तों, और एक बार फिर से लगातार विकेट गिरते जा रहे थे। वहीं दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स की ओर से हम लोगों को प्यारा सा गेंदबाजी देखने को मिला। वहीं दोस्तों आरसीबी की बल्लेबाजी साधारण रही। जी हाँ दोस्तों, आरसीबी के बल्लेबाज कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, सब एक के बाद एक विकेट देते रहे, लेकिन दोस्तों कोई भी बल्लेबाज कुछ खास प्रदर्शन नहीं करते हुए दिखाई देते हैं।
और इस प्रकार से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर इस मुकाबले को एक बड़े अंतर से हार जाते हैं।